हेलो एंड वेलकम टू धमारूती क्रियेटिव सॉलूशन्स प्रेजेंस धमारूती इलर्णिंग क्लासीज डीटीपी डैस्टोप पब्लिशिंग उसके अंदर मैं आपको बहुत सारे सॉफ्टर सिखाने आवाला हूँ जैसे की फोटोसोप, इलास्टेटर, कोरल रू और लाइटरूम क्लासिक ऐसे बहुत सारे सॉफ्टरे में आपको यहाँ पे सिखाने वाला हूँ तो चला सुरू करते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं कि शॉटकट की, शॉटकट की इसकी मदद से कैसे हम कॉम्पूटर पे फास काम कर सकते हैं आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग computer पर काम करते हैं और उनकी speed कुछ जादा ही होती है फटा-फट काम कर लेते हैं और हम देखते ही रहे जाते हैं उसकी वज़ा है कि हमको वो shortcut की नहीं मालूम होती कि जिसकी मदद से हम computer पर fast काम कर सकते हैं मतलब कि हमको mouse कम यूज़ करना है और keyboard जादा यूज़ करना है तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहले मुझे my computer में अगर जाना है तो हम यहाँ पर आएंगे और my computer पर click करेंगे double click करेंगे तो फिर my computer open होगा लेकिन उसकी shortcut की किया है सबसे पहले यहाँ पर desktop पर एक click करना है उसके बाद control and दमाना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि my computer आ चुका है यह देखो my computer यहाँ पर है लेकिन मैं अभी फिलाल हूँ desktop पर मलब control and दमाने से ऐसा desktop का एक folder open हो जाता है लेकिन मुझे particular my computer direct open करना है तो उसकी भी एक shortcut की है हमारे keyboard में जो control के आगे window का जो button होता है उसको press करने के बाद e e press कीजिए window e press करने से सीधा हमारा my computer open हो जाता है इसको मैं फिलाल अभी बंद कर देता हूँ और मुझे यहाँ पर कोई new folder बनाना तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा की right click करके यहाँ पर हम new पर आएंगे फ्री यहाँ पर फोल्डर पर जाएंगे और हम new folder create करेंगे जो भी नाम रखना हो वो रखके हम यहाँ पर उक्की कर देंगे लेकिन इसकी भी एक shortcut की है कि इतनी लंबी process करने कि आपको कोई ज़रूरत नहीं है डाइरेक हम new folder बना सकते है तो उसकी shortcut की है control shift end control shift end दबाने से आपका सीधे डैश्टोप पे नया folder आपको ready मिलेगा देखो फिर से एक बार मैं कर रहा हूँ control shift end दबाया मैंने और तुरंत यहाँ पे new folder आ गया उसको मुझे जो नाम से save करना है वो नहीं नाम दे के यहाँ पे ok दे दूँगा तो वो folder वहाँ पे save हो गया यहाँ पे यह folder आ गया इसका नाम मैंने भी दिया है zero double one zero अगर इसका मुझे rename करना है तो right click करके मैं rename करूंगा तो वहाँ से उसका फिर से मैं कोई नया नाम देना चाहूँ तो वो मैं दे सकता हूँ यहाँ पे लेकिन इसकी shortcut key क्या है इसकी shortcut key है f2 f2 press करने से हम उसको direct rename कर सकते है और एक चीज यहाँ मैं आपको दिखाना चाहूंगा सबसे पहले तो देखो यहाँ पे recycle bin में पूरा recycle bin खाली है इसको मैं यहाँ से delete press करूंगा तो यहाँ पे क्या लिखा हूँ आ रहा है are you sure you want to move this folder to recycle bin yes दे देंगे तो वो हमारा recycle bin में चला जाएगा यहाँ पे recycle bin open करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा folder यहाँ पे है लेकिन मुझे इसको permanent delete कर देना है मतलब यहाँ आके delete करूं उसके बाद recycle bin में जाके clear करूं उसकी नहीं मुझे direct ही इसको delete करना है तो कैसे करेंगे उसकी भी shortcut की है इसको सबसे पहले हम वापिस ले लेते है रि यूशो और यूवांट टू पर्मनेंटली डिलिट इस फोल्डर यस दे देंगे तो वह फोल्डर recycle bin में भी नहीं आएगा वह फोल्डर पर्मनेंटली डिलिट हो गया है इसकी shortcut की है shift delete जैसे हम delete प्रेस करते हैं लेकिन यहाँ पे खाली हमको shift प्रेस करके बाद में delete प्रे shortcut की है अल्टर F4 कोई भी आपका application या फिर आपका कोई folder open हो तो उसको बंद करने के लिए अल्टर F4 shortcut की है जो ज्यादा तर सबको पता होगी कि अल्टर F4 प्रेस करने से one by one सबी चीज़े बंद हो जाती है लेकिन उसकी एक और shortcut की भी है जिसकी मदद से हम my computer बंद कर सकते ह या फिर कोई software open हो Photoshop illustrator कोई भी उसको अगर हमको बंद करना है तो उसकी shortcut की है अल्टर space C दबाने से वो direct बंद हो जाता है जी हाँ ये shortcut की मैंने बनाई हुई है मतलब मैं आपको दिखाता हूँ ये shortcut कि हम ऐसे बना भी सकते है वो कैसे बना सकते है वो देखो आप जबी भी म के नीचे underline है E के नीचे underline है V के नीचे underline है और T के नीचे underline है और H के नीचे मतलब अल्टर प्रेस करने के बाद F दबाऊंगा यहां पे देखो C के नीचे underline आगी तो मतलब मैं सिधा C प्रेस करूंगा तो वो बंद हो जाएगा मैंने अभी कौनसी shortcut की यूश की थी all the space दबाऊगे है तो यहां से आपको पूरा शोग करेगा कि आप इसको minimize करना चाहते है बंद करना चाहते है अगर मैं सको minimize करना चाहता हूं तो all the space के बाद यहां पर क्या दिखाई में भी काम आएगी computer गेंदे कोई भी चीज ओपन करेंगे तो यह चीज काम करेंगे कि अल्टर स्पेस दबाने से minimize size कुछ भी करना हो तो कर सकते हूँ जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एक चीज करके दिखाता हूँ अगर में past दबाने के बाद में आगर रैड भी प्रेस करूंगा तो वह चोटा होगा मरलब जो में की पहले प्रेस करूंगा उस साइड से वह चोटा बड़ा होगा वैसे अगर आपको size में यह फिरी नहीं है और एक चीज मैं यहां पर आपको बताना चाहूंगा जैसे ही कि हम यहां पर एक नॉट पेड ओपन कर लेते हैं और यहां पर मैं कुछ भी टाइप करता हूँ कि 12345678910 ठीक है अभी मैं यहां पर आपको क्या दिखाने जा रहा हूं कि backspace और delete जैसे कि हमने फोल्डर को delete करना था तो उसके लिए क्या प्रेस किया delete डिलिट का यूज कहां पर होता है कोई भी फोल्डर या फाइल डिलिट करते है उसके लिए यूज होता है लेकित backspace और delete हमारे word एक्सल या फिर notpid या फिर गूगल क्रोम आप जहां पर भी कुछ भी टाइप कर रहे हो वहां पर भी यह चीज काम करती है यहां पर अभी में 5 और 6 के बीच मेरा है कर्सर यहां पर अगर मैं यहां से backspace दवाऊंगा तो जो भी मेरा कर्सर था उसके आगे की चीज गई यहां से मैं delete प्रेस करूंगा तो मतलब यहां पर बंटम को I Can सकते हों अगे की चीज़ डिलेट होगी और इलिट से पीष्व की चीज़े डिलेट होगी ठीक है और एक चीज में आपको यहाँ पर दिखाना चाहूंगा जैसे कि यहाँ पर मैंने notpad भी open किया है window भी open किया है यहाँ पर मैंने और Google Chrome भी open किया है जैसे कि मुझे मेरे notpad के अंदर जाना हो रहा notpad से कोई भी text लेना हो तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आता हूँ notpad open करता हूँ और जो भी काम हो वो करके इसको मैं minimize करता हूँ मतलब इसकी shortcut की क्या है कि अगर हम Google Chrome के उपर है और मुझे दूसरे folder में जाना है या फिर notpad में जाना है या फिर दूसरे कोई software में जाना है तो यहाँ से आम open तो कर सकते हैं लेकिन इसकी shortcut की क्या है इसकी shortcut की है alter tab, alter tab करने से आपका जितना भी यहाँ पे folder files कुछ भी open होगा वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा और उसके उपर आप जा सकते हो अल्टर tab से one by one यह देखो हमारा यहाँ पे move रहा है one by one आगे जा रहा है यह देख सकते हो आप तो यह अल्टर tab देखा आपने one by one हम आगे कोई भी folder में जाना हो तो जा सकते है लेकिन यह अभी right inside पे move कर रहा है इसको मुझे reverse में ले जाना है तो उसकी shortcut की है अल्टर shift tab अल्टर tab करने के बाद अब shift के साथ भी press करोगे तो वह reverse में जाएगा देखो मैंने shift छोड़ दिया आप मैं tap प्रेस करना हूं तो आगे जा रहा है लेकिन यह shift के साथ मैं press करूंगा तो यह पीछे जाएगा यह देख सकते हो तो मदलब अगर आपको कोई भी य new tab open करना है तो यहां पर plus का symbol है यहां new tab लिखा हुआ आ रहा है यहां पर click करूंगा तो यह new tab यहां पर आ जाएगा लेकिन इसकी shortcut की है control T इसकी मदद से हम direct यह one by one open कर सकते है और यह open तो कर दिया लेकिन इसको बंद करना है तो यहां पर आके मुझे close करना पड़ेगा यहां पर आके ही close करना पड़ेगा लेकिन इसकी भी एक shortcut की है जिसकी मदद से हम यह direct बद कर सकते है control W control W की मदद से one by one tab close होंगे ठीक है वापिस एक tab आ गया दूसरे एक चीज़ यहां पर मैं आपको दिखाऊंगा जैसे कि हम Google पर यहां पर Google Chrome के निदर कोई भी काम करते ह है तो उसकी एक history सेव होती है यहां पर हमको दिखाई देगी history जिसकी shortcut की है control H direct हम open कर सकते है जैसे कि यहां आके हम यहां पर click करेंगे तो भी यह चीज़ open होगी और direct उसकी shortcut की है control H प्रेस करेंगे तो अभी हमारी history यहां पर open होगी लेकिन यहां हमारे पास Google Chrome के अंदर एक ऐसा mode भी है जिसके अंदर कोई भी आपकी history सेव नहीं होती है जिसका नाम यहां पर हमको दिखाई दे रहा है कि new incognito window कहते है इसको जिसकी shortcut की यहां पर दी हुई है control shift and press करने से यहां पर एक नया Google Chrome open होता है जिसको कहते है इंक कॉगनिटो मोड जिसके अंदर हम कोई भी काम करेंगे जैसे पि यहां पर मैं Google open कर लिया यहां पर मैं search कर रहा हूं जैसे कि यहां मैंने search किया restaurant near me यहां पर मैंने search भी कर लिया यहां पर कोई भी एक website पर भी जा रहा हूं इसके बाद मैं इसको अभी बंद कर देता अब मुझे history open करनी हो कि मैंने last क्या open किया था तो यहां पर देख सकते हो आपकी history का कोई option ही नहीं है और यहां पर अगर हम control H भी प्रेस करते हैं तो हम normal हमारा जो Google Chrome open था उसकी history show करेगी जो हमारा यह अलग से incognito mode open वह था उसकी कोई भी history यहां पर नहीं है तो मतलब इसक कि कोई भी history यहां पर यह सेफ नहीं करता है और एक चीज़ मैं आपको यहां पर दिखाऊंगा Google Chrome के अंदर की जैसे कि बहुत सारे टैब हमने यहां पर open की जिसके अंदर यहां पर मेरा कुछ अलग काम चलुए यहां पर मैं YouTube सेर्च कर रहा हूं यहां पर कुछ और काम कर रहा हूं मुझे यहां से एक टैब से दूसरे टैब के अंदर जाना है Google Chrome के अंदर ही दूसरे टैब में मलब जैसे कि अगर अल्टर टैब प्रेस करते हैं तो वो पूरा हमारा Google Chrome Windows not paid कोई भी software अपर नो तो वहां पर movement करेगा लेकिन मुझे अंदर ही Google Chrome के अंदर ही जैसे कि यहां पर पहले नंबर वन टैब है उसके अंदर जाना है या फिर दूसरे के अंदर जाना है या फिर तीसरे के अंदर जाना है तो वो switch मैं कैसे करूंगा तो उसकी shortcut की है control टैब प्रेस करने से आप अंदर ही अंदर one by one आपके जितने भी टैब ओपन है Google Chrome के अंदर वहां पर आप जा सकते हो दूसरी इसकी shortcut किये जैसे कि मैंने पास यहां पर बहुत सारे टैब ओपन है ठीक है अगर मुझे यहां से डायरेक्ट यहां पर में एक अलग open कर लेता हूं ताकि हमको पता चल जाएगी देखो अभी हमारे पास कितने टैब है 1,2,3,4,5,6,7 ठीक है अभी मैं हूँ पहले नंबर के टैब पर ठीक है और डायरेक्ट मुझे 7 नंबर या फिर 6 नंबर के उपर जाना है तो यहां पर मैं control के साथ 7 प्रेस करूँगा तो सीधा मैं 7 नंबर के टैब पर आ गया अगर मुझे 2 नंबर के टैब पर जाना है तो सीधा control 2 प्रेस करूँगा तो देखो यहां पर टू नंबर के टैब पर आ गया मलब control टैब से 1 बाइवन जाएंगे आप आगे आगे और control shift टैब से 1 बाइवन आप पीछे भी आएंगे जैसे हम alter टैब और alter shift टैब के अंदर नहीं क यहां पर हम जा सकते हैं direct jump करके ओके और एक चीज़ यहां पर हम देखेंगे अभी जैसे कि यहां पर YouTube का टैब है इसको मैं यहां से बंद कर रहा हूं अभी मुझे इसका कोई काम नहीं है तो और आगे जाके यहां पर Google ओपन करता हूं और यहां पर कोई भी चीज सर्च कर लास्ट हमारा जो भी टैब ओपन था वह वापिस से ओपन हो जाएगा जैसे कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम की वज़े से आपका Google Chrome डाइरेक्ट बंद हो गया ठीक है और उसके बाद आप Google Chrome ओपन कर रहे हो और आपको जो चीज लास्ट में ओपन थी मेरे जैसे कि हम भी एक साथ यहां पर देखो आप ओपन हो जाएंगे और यहां पर हम एक और शॉटकर की देखेंगी कि यहां पर माइ कॉम्पूटर भी ओपन है Google Chrome ओपन है और मुझे यहां पर नॉटपड भी ओपन है और मुझे डाइरेक्ट डैस्टोप पर जाना है तो यहां पर माउस ले जाएंगे जहां पर लिखाए शोड ळेस्टाप यहां पर क्लिक करेंगे तो हमारी जो भी चीज ओपन थी वह मुनिय८ाइज हो जाएगी हो और यहां पर फिर से क्लिक करेंग तो फिर हमारी जितनी भी चीज minimize थी वो वापिस open हो जाएगी लेकिन इसकी shortcut की है window D window D press करने से जितने भी हमारे यहाँ पर Google Chrome या फिर software वगरा कोई भी open दा तो वो सभी चीज़े minimize हो जाती है और वापिस window D press करने से वो चीज़े वापिस भी आ जाती है मलब window D से आप direct minimize कर सकते हो सभी चीज़ों को एक साथ में ओके दोस्तों बस आज के लिए इतना ही ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दवाना ना भूले जिससे हमारी सभी अपडेट आपको तुरंत मिलती रहे झाल